नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकुंद और अभी हम जिनसे बात करने जा रहे हैं वो Haryana में मजदूर आंदोलन के एक मजबूत नेता है और बीते दो महीनों से अधिक से जो आशा वर्कर की हड़ताल चल रही है उसका नेतृत्व कर रही हैं सुरेखा जी। उनसे हम बात करेंगे और समझने का प्रयास करेंगे जो Haryana की आशा वर्कर पिछले दो महीने से हड़ताल पर क्यों है और उससे किस तरह का असर आम जनता पर पड़ रहा है और इसके अलावा सरकारों का क्या रुख रहा है और आगे इनका आंदोलन कितना लंबा चल सकता है। सुरेखा जी, पहले तो न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। सबसे पहले जो ये हड़ताल इतने दिनों से दो महीने से अधिक से चल रही है, तो इस क्यों च, क्यों चल रही है, क्या मांगे हैं और अभी तक ये हड़ताल कैसी है, किस तरह के लोग इसे पार्टिसिपेट कर रहे हैं, इसकी पूरी एक जानकारी हमारे दर्शकों को देंगे आप ब्रीफ।
जी, हमारी आज हड़ताल को इकहत्तरवां दिन हो गया है और ये पिछले सत्तर दिन से हमारी, हम कह सकते हैं कि शानदार हड़ताल है और शानदार तरीके से चल रही है।
हम्म।
जब हड़ताल शुरू हुई थी हमारी आठ अगस्त को, तब लगभग हंड्रेड परसेंट हमारी हड़ताल थी और आज भी हम ये कह सकते हैं कि इकहत्तर दिन बाद भी ये हमारी हंड्रेड परसेंट लगभग हड़ताल टिकी हुई है। इसके वजह मुद्दे दो तीन हैं। एक तो ये कि पूरे देश के अंदर ही आशा वर्कर्स पे जिस तरह से काम का दबाव बढ़ रहा है, उनको पहले 2005 में जब ये ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन की जब शुरुआत हुई थी, तब बहुत मामूली से काम, दो तीन काम आशाओं को दिए गए थे और उसके बदले में कुछ बहुत ही मामूली सा उनका उस पर प्रोत्साहन राशियां थी। लेकिन धीरे करते करते धीरे धीरे आज हम ये कह सकते हैं कि आशा वर्कर बहुत ही महत्वपूर्ण कड़ी बन गई हैं स्वास्थ्य विभाग की, और खुद स्वास्थ्य विभाग भी ये मानता है कि आज आशा वर्कर स्वास्थ्य विभाग की रीढ़ की हड्डी की तरह से काम कर रहे हैं। लेकिन वो स्वास्थ्य विभाग की रीढ़ की हड्डी तो बन गए, स्वास्थ्य विभाग की उनके ऊपर इतनी निर्भरता भी हो गई और जो काम आशाओं को दिए वो काम भी शानदार तरीके से आशाओं ने करके दिए, लेकिन उसके बदले में उनको जो वेतन दिया जाना चाहिए था, जो उनको बाकी सामाजिक सुरक्षा लाभ मिलने चाहिए थे, वो मुद्दे कहीं पे आ, आ, कहीं आए नहीं सामने, और उनको उनके काम के बदले में जो उचित उनको मेहनताना मिलना चाहिए था वो मेहनताना नहीं मिला। ये मुख्य वजह है कि आज आशा वर्कर्स आंदोलन के अंदर हैं। पिछले दो साल से देश भर में आशाओं के ऊपर ये प्रेशर है कि जितना भी काम आशा वर्कर आज कर रही हैं, उस काम का जितना भी डाटा है उस सारे डाटा को वो ऑनलाइन भी करें। एक तरीके से हम ये कह सकते हैं कि आज सरकार डिमांड कर रही है आशा वर्कर से कि वो स्वास्थ्य विभाग को डिजिटलाइज कर दें।
लेकिन इसके बदले में एक भी नया पैसा सरकारें खर्च नहीं करना चाहती हैं। ये दूसरी विडंबना है और यही कॉन्ट्राडिक्शन है जो आशाओं को पूरे देश के अंदर आंदोलन में जाने के लिए मजबूर कर रहा है। और उसी कड़ी में Haryana की आशा वर्कर भी आज हड़ताल पे हैं। हम देख रहे होंगे कि दिल्ली के अंदर भी अभी आशाओं की हड़ताल चली हुई है, जम्मू कश्मीर में भी आशाओं की हड़ताल चली हुई है, उससे पहले बिहार में आंदोलन चल रहा था आशाओं का, उससे पहले मध्य प्रदेश के अंदर आंदोलन चल रहा था और अभी तेईस तारीख से महाराष्ट्र की आशाएँ भी हड़ताल पे जाने के लिए मजबूर हो रही हैं। और उसी कड़ी के हम अंदर हम कह सकते हैं कि Haryana की आशाएँ भी लड़ रही हैं। वो अपने तमाम जो काम का अतिरिक्त बोझ है जो बेगार सरकार द्वारा ली जा रही है उसके खिलाफ ये जबरदस्त गुस्सा है। और इस गुस्से को आप इस तरह से रीड कर सकते हैं कि सत्तर दिन के बाद भी जो आंदोलन घटता नहीं है वो बढ़ता चला जाता है। आशाओं के अंदर तो क्योंकि बीस हजार आशा वर्कर्स हैं वो सब आंदोलन में हैं, तो हम उसको बढ़ने की गुंजाइश कहाँ कहेंगे। लेकिन Haryana की जनता से जो समर्थन मिला है इस आंदोलन को, नागरिकों ने जो समर्थन दिया, आम नागरिकों ने, संयुक्त किसान मोर्चे ने, तमाम ट्रेड यूनियनों ने, अन्य यूनियनों ने, तमाम जन संगठनों ने जबरदस्त हमारा समर्थन और सहयोग किया है। उसकी वजह से हम ये कह सकते हैं कि हड़ताल हमारी दिन प्रतिदिन उसने विस्तार पाया है। यहाँ तक कि तमाम जो चुने हुए प्रतिनिधि थे, जिसमें सरपंच भी हैं, ब्लॉक समिति मेंबर हैं, जिला परिषद मेंबर हैं, उन तमाम ने और तमाम विपक्षी पार्टियों ने जबरदस्त समर्थन किया है इस आंदोलन का और वो हर रोज एक नया विस्तार पा रहा है आंदोलन। ये यही वजह है कि आ, हमारा आंदोलन जिसको हम ये कह सकते हैं कि वो शानदार है और बहुत ही अभूतपूर्व है।
जैसे आपने बताया जो आशा के काम बहुत ज्यादा है, मेहनताना बहुत कम है, तो पहले भी आपसे कई बार हम लोगों की चर्चा हुई है, तो लेकिन संक्षेप में एक बार फिर से दर्शकों को याद दिलाने के लिए, आशा आशाएँ क्या काम करती हैं और कितना महत्वपूर्ण है, उसके बदले जो उनको मानदेय मिल रहा है वो क्या है और उसकी स्थिति कैसी है।
देखिए, आशाएँ पहला जो उनका काम था वो शिशुओं के टीकाकरण का काम था और महिलाओं को जो है गर्भवती महिलाओं की देखभाल और उनको संस्थागत प्रसूति तक का ही उनका काम था। उसके बदले में कुछ उनको प्रोत्साहन राशियाँ मिलती थी, लेकिन धीरे धीरे करके सारी नॉन कम्युनिकेबल डिजीज जितनी है वो आशाओं के हिस्से में आ गई। उनके तमाम के सर्वे करना, फिर जो मरीज निकलते हैं उनकी स्क्रीनिंग करवाना, उनके अंदर फिर कोई यदि किसी भी तरह की कोई बीमारी फॉलो अप होता तो उस मरीज का अंत तक उसको फॉलो अप करके उसको अंजाम तक लेके जाना, <laughs> ये काम आशाएँ आज कर रही हैं। असल में वो तमाम काम जितने स्वास्थ्य विभाग के जितने सर्वे हैं उन तमाम सर्वे को भी वो आशा वर्कर्स करती हैं।
अब ये बात है कि जो वो अपना स्वास्थ्य का रजिस्टर मेंटेन करती हैं आशाएँ, अब वो कह रहे हैं आप उसको भी डिजिटलाइज करेंगे। आपके जितना भी गर्भवतियों की लिस्ट है, बच्चों के टीकाकरण की लिस्ट है, आपकी ड्यू लिस्ट बनेगी, आपके जितने सर्वे होंगे, वो तमाम काम आप उसको सबको डिजिटलाइज करेंगे। नॉन कम्युनिकेबल डिजीज का एक सर्वे होता है जो हर साल होता है। एक फैमिली का एक फोल्डर बनता है जिसमें कम से कम छह से सात पेज हैं और जब आपको आप उसको ऑनलाइन उसको रजिस्टर करते हैं तो सौ से ज्यादा कॉलम उसके बनते हैं। एक फैमिली के हैं वो उतने कॉलम, वो आपको हर परिवार के भरने होंगे। अब कंडीशन ये है कि आप उस काम को करेंगे लेकिन उस एक फैमिली का वो तमाम फॉलो अप तक का काम करने के लिए आपको दस रुपए मिलेंगे। उसकी जो एजुकेशन के अकॉर्डिंग उस काम को देखेंगे तो वो काम बहुत ज्यादा आशा वर्कर्स के लिए है, फिर भी उस काम को वो कर रही हैं। जो जितना कैपेबल होगा तो शायद उस काम को थोड़ा सा स्पीड में जल्दी भी कर सकता है, लेकिन आशाओं को वो काम करने में थोड़ा टाइम भी लगता है। उस काम के बदले में वो कह रहे हैं कि केवल दस रुपए मिलेंगे, जबकि वो काम बहुत ज्यादा। तो ऐसे अनेकों काम हैं, तमाम सर्वे हैं या अनेकों बीमारियों के, और जो भी कुछ नया काम आता है, पिछले तीन साल में जो कोरोना का जो काम था वो भी बहुत ज्यादा था, चाहे वैक्सीनेशन का काम है वो भी आशाओं ने बहुत ही ईमानदारी से किया। कोविड के अंदर स्क्रीनिंग भी की है आशाओं ने, क्वारंटीन के लिए पर्चे चिपकाने हो, चाहे मरीजों तक दवाइयां पहुंचानी हो, उनके घरों तक फल या सब्जियां पहुंचाने हो, वो तमाम काम आशाओं ने किए हैं। और उस काम के बदले भी सरकार ने बहुत ही मामूली सा एक महीने के लिए केवल एक हजार रुपए दिए थे, जबकि एक हजार रुपए में तो उनका एक सप्ताह का जो सर्वे था वो सर्वे भी कोई सर्वे सर्वेयर से वो करवाते तो वो भी काम नहीं हो सकता था। तो हम ये कह सकते कि हद से ज्यादा सस्ते लेबर की तरह से ट्रीट कर रही है सरकार आशाओं को, ये बिल्कुल ठीक नहीं है। और जो श्रम सम्मेलन हुए हैं त्रिपक्षीय, उन त्रिपक्षीय श्रम सम्मेलनों में पैंतालीसवें श्रम सम्मेलन में भी और छियालीसवें श्रम सम्मेलन में भी ये बात हुई थी कि ये जो आ, काम है ये सदा रहने वाला काम है, जरूरी काम है, महत्वपूर्ण काम है। और जो परियोजना वर्कर्स हैं उसमें आशा भी हैं, आंगनबाड़ी वर्कर हेल्पर भी और मिड डे मील भी, इन वर्कर्स को वर्कर की तरह से ट्रीट किया जाना चाहिए और इनको न्यूनतम वेतन भी दिया जाना चाहिए, तभी सभी सामाजिक लाभ उनको दिए जाने चाहिए। लेकिन उसके बावजूद भी आज तक ये काम नहीं हुआ है। तब कांग्रेस की सरकार थी, बीजेपी विपक्ष में थे, तब वो कह रहे थे हम यदि सत्ता में आएंगे तो हम इस काम को करेंगे। आज वो सत्ता में है लेकिन ये काम नहीं हुआ है। यही गुस्सा है और इसीलिए ये आंदोलन है।
जैसे आपने बताया आशा वर्कर की बहुत समय आशा नहीं, इसके अलावा भी जो स्कीम वर्कर्स हैं उनकी डिमांड रही है, जो वो योजना कर्मी नहीं है उनको वर्कर माना जाए, लेकिन नहीं माना गया अभी तक। एक बड़ा सवाल रहा है। लेकिन अभी जो सत्तर दिनों से आंदोलन चल रहा है Haryana के अंदर, हमने बीच बीच में कुछ कुछ रिपोर्ट करी है किस तरह से आपके आंदोलन दौरान गिरफ्तारियाँ हुई हैं अलग अलग स्तर पे हुए, लेकिन राष्ट्रीय मीडिया से खबर एक तरीके से दूर रही। तो हम चाहेंगे जो इस पूरे आंदोलन का पड़ाव कैसे कैसे आंदोलन चला है उसका संक्षेप में आप कुछ बता पाएँ। सरकार का रुख कैसा रहा आपके आंदोलन के दौरान, या पुलिस व्यवहार प्रशासन का व्यवहार आप लोगों के साथ कैसा रहा है, और उसके दौरान कोई बातचीत हुई है, उस बातचीत का क्या असर रहा है, या अभी भी कोई वार्ता में आप लोग हैं क्या?
एक तो हमारे आंदोलन को जैसे मैंने शुरू में बताया कि इकहत्तर दिन आज हो गए हैं और 8 अगस्त से शुरू हुआ था हमारा आंदोलन। 8 अगस्त से जब शुरू हुआ आंदोलन तो सरकार ने कोई बातचीत हमारे साथ नहीं की। हमने तीन दिन की हड़ताल का केवल आह्वान किया था, लेकिन जब तीन दिन में हमारी कोई बात नहीं सुनी गई तो हमने उस हड़ताल को चार दिन और आगे बढ़ाया। उस चार दिनों में भी जब किसी ने हमारी सुध नहीं ली, बात नहीं सुनी, तो हमने उसको एक सप्ताह और आगे बढ़ा दिया। जब एक सप्ताह और आगे हमने बढ़ाया हड़ताल को तो भी कोई शुद्ध नहीं ली सरकारों ने। तो हमने ये तय किया कि विधानसभा का सत्र लगेगा Haryana में, तो हम यहाँ पे कोई हमारी बात नहीं सुन रहा है तो हम विधानसभा कूच करेंगे, हम चंडीगढ़ जाएँगे, वहाँ पे अपनी बातचीत रखेंगे। चंडीगढ़ कूच करने के लिए हमने पंचकुला की जगह तय की थी कि हम वहाँ पे एक पार्क के अंदर इकट्ठा होंगे सब वर्कर और वहाँ से हम चंडीगढ़ की तरफ कूच करेंगे। लेकिन हमारे हम वहाँ पहुँच पाते उससे पहले 27 तारीख की रात को ही, और रात भी क्या दिन में दोपहर बाद से ही हमारी तमाम जो यूनियन की लीडर्स थी उनको हाउस अरेस्ट कर लिया गया, उनको नजरबंद कर दिया गया। हमारे घरों पे पुलिस आके बैठ गई और ये कहा कि भी आपके लिए सख्त आदेश हैं, कोर्ट के वो नोटिस लेके हमारे पास आ गए कि हम अब आपको पंचकुला चंडीगढ़ नहीं पहुँचने देंगे। लेकिन उसके बावजूद हम वहाँ पे गए, पहुँचे हम वहाँ पे, और पहुँच के जिस भी तरह से पहुँचे वो पूरे Haryana ने, पूरे देश ने देखा कि उस वक्त में वर्कर्स के साथ क्या हुआ। हमारी जो वर्कर पुलिस से बच बचा के जो लीडर पहुँचे थे उनको रास्तों में भी रोकने की कोशिशें की गई और महिलाओं को पुलिस जो हमारे पुरुष पुलिसकर्मी थे उन द्वारा ट्रीट किया, हैंडल किया गया उनके द्वारा। हमें जिन थानों में रोक के रखा गया वहाँ के पानी की जो टंकियाँ थी टॉयलेट्स की वो तक खाली कर दी गई, हमें पीने का पानी तक मुहैया नहीं हुआ, टॉयलेट्स पे ताले लगा दिए गए। खुद मैं जिस बस में थी उस बस को वो घुमाते रहे घुमाते रहे, रोका ही नहीं, आ, पानी पीने के लिए भी नहीं रोका। हमारे पास जो पानी वानी था बस में जब वो खत्म हो गया तो काफी हंगामा करना पड़ा हमें, उसके बाद जाके बस रोकी। ये व्यवहार पुलिस का 28 तारीख को था जिसे पूरे देश ने देखा। इससे पहले भी हमारे साथ पुलिस ऐसा कर चुकी थी, उसके बावजूद भी हमारा आंदोलन चलता रहा। तब हमने ये तय किया हम सभी विपक्षी पार्टियों के पास, हम अपने चुने हुए प्रतिनिधियों के पास, हम आम जनता से, नागरिकों से अपील करेंगे कि वो हमारे समर्थन में आए। हमने नागरिकों के नाम अपील छपवाई और हम डोर टू डोर वो कैंपेन लेके लोगों के बीच में पहुँचे। आज हमें सबको ये बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि हम जहां जहां पे अपना पर्चा लेके गए, हम जिन लोगों के पास अपनी अपील लेके गए, उन तमाम लोगों ने हमारा जबरदस्त समर्थन किया। उन्होंने तन मन धन से हमारा समर्थन किया, वो हमारे धरनों पे आके बोल के गए हैं, उन्होंने हमें आर्थिक मदद दी है। तमाम चुने हुए प्रतिनिधि, सरपंचों की एसोसिएशन है Haryana के अंदर, तो सरपंचों के एसोसिएशन के प्रधान, महासचिव, दोनों ने हमारे समर्थ, हमारा समर्थन किया। तमाम गांव ने, लाभार्थियों ने आके कहा कि आशाएं क्या-क्या काम करती हैं, कितने जरूरी काम हैं। बहुत लोगों ने बताया कि उनके डेथ सर्टिफिकेट उनको नहीं मिल रहे हैं, जो आशा ही ला के देती थी, उनके फॉर्म आशा भरवाती थी, उनको एक्चुअल में ये प्रोसेस का भी नहीं पता था बहुत सारे लोगों को कि कैसा होगा, बहुत भटकना पड़ा। गर्भवती महिलाओं को सहायता नहीं मिल रही। सबने आके बोला सामने से कि ये हमारे सामने आज ये समस्याएं हैं और आशाओं को काम पे लौटना चाहिए, उसके लिए सरकार हमारी बात सुने। गांव में हमने शव यात्राएं निकाली, हमने मशाल जुलूस निकाले रातों में, और उसमें भी हमें गांव से, शहर की कॉलोनियों से जबरदस्त सहयोग और समर्थन मिला। वो जो हमारे आंदोलन का विस्तार हुआ, उसके बाद आंदोलन के छियालीसवें दिन सरकार ने सुध ली, मिशन डायरेक्टर ने हमें कॉल करके मीटिंग के लिए बुलाया हड़ताल के छियालीसवें दिन। उसके बाद एक सप्ताह बाद जो मुख्यमंत्री के मुख्य प्रधान सचिव हैं उनके साथ हमारी मीटिंग हुई उनतीस सितंबर को, जिसमें ये कहा गया कि भाई एक सप्ताह के अंदर हम आप, आपकी मांगों का समाधान कर देंगे। उसके बाद फिर पंद्रह दिन तक कोई बातचीत नहीं हुई। पंद्रह दिन के बाद कल हमारी दोबारा से बातचीत हुई है मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव के साथ, और उन्होंने जो भी इफ बट लगाते हुए हमारी मांगों के समर्थन में यह जताया है कि आप ठीक कह रहे हैं, का, काम आशाओं के पास ज्यादा है। उन्होंने इस बात को एडमिट किया है। इस बात को एडमिट करते हुए महंगाई के हिसाब से जो काम बढ़ गए उसके हिसाब से हमारी एक बढ़ोतरी बनती है, ये वो एडमिट कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि भी हम प्रोसेस में हैं, हम इस काम को अब करेंगे। लेकिन ये यदि हम ये समझते हैं कि जो जनता से इतना व्यापक हमें जो समर्थन मिला है, ये उसकी बदौलत और हमारे आंदोलन के हमारी जो आम वर्कर हैं उनकी जो कमिटमेंट का लेवल है, जो लड़ने का हमारा प्रतिबद्धता थी, उसकी वजह से ही सरकार आज वो बातचीत की टेबल पे आई है और आज मसले के समाधान की बात कर रही है। अभी भी वो कह रहे हैं कि हम बहुत जल्दबाजी में नहीं है, हमें और लगेगा, हफ्ता लगेगा, सात दिन लगेंगे, दस दिन लगेंगे, जो भी लगेंगे। लेकिन हमने भी सरकार को ये अपनी तरफ से मैसेज दिया है कि कोई बात नहीं, आप जल्दी में नहीं है, हम भी जल्दी में नहीं है, हम भी इत्मीनान से लड़ रहे हैं और हम लड़ाई को बिल्कुल पार लेके जाएंगे, मंजिल तक लेके जाएंगे। आज हमें ये हमारे आंदोलन पे विश्वास है, सरकारों पे तो हमें कोई विश्वास नहीं है। जिस तरीके से वो लड़ने वाले लोगों के साथ जो व्यवहार कर रहे हैं, जो विरोध की आवाज उठाने वाले लोग हैं, उनकी विरोध की आवाजों को दबाने के लिए, कुचलने के लिए वो जो काम आज कर रहे हैं, इसीलिए हमें किसी सत्ता पे और इन पार्टियों पे बिल्कुल विश्वास नहीं है कि वो क्या करेंगे। लेकिन हम अपने आंदोलन पे जो विश्वास करते हैं, हमारी जो प्रतिबद्धता है लड़ने के प्रति और अपने आंदोलन को मंजिल तक लेके जाने के प्रति, हम अपने उस प्रतिबद्धता के आधार पे ये कह रहे हैं कि मसले का समाधान होगा और जल्द ही होगा, हम जीत के नजदीक हैं।
ठीक। मैडम, जैसे आप जैसा आपने बताया पूरी बातचीत के दौरान इस सवाल के जवाब में कैसे कैसा आंदोलन का पड़ाव रहा, लेकिन आंदोलन सत्तर दिन से अधिक चल जाना और अभी भी चल रहा है, इससे जैसा आपने बताया लोगों को परेशानियां हो रही हैं, तो एक तो ये आंदोलन कितना लंबा चलेगा और भविष्य में आपका कार्यक्रम क्या है? क्योंकि जैसा कि आपकी एक रैली हुई थी, ललकार रैली पीछे अभी कुछ दिन पहले ही, उसमें भी कुछ ऐलान हुए हैं, वो क्या है और आंदोलन का आगे का रास्ता आप लोग कैसे देखते हैं?
अभी मतलब एक तो हम बिल्कुल प्रतिबद्ध है इस बात के लिए कि आंदोलन को मंजिल तक लेके जाएंगे, हम बीच में अपने आंदोलन को नहीं छोड़ेंगे और सरकार बातचीत की टेबल पे आई है और हमें यकीन है कि अब ये जो है हमारा आंदोलन निपटने की दिशा में बढ़ रहा है, हम सफलता की दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं।
जी।
दूसरा, बेशक हमें ये आश्वासन मिला है कि हम इसको हफ्ते दस दिन में आपके मांग मसलों का हल कर देंगे, उसके बावजूद हम अपनी हड़ताल में टिके हुए हैं और हमारा आंदोलन जारी है। हमने ये तय किया है कि कल और परसों दो दिन तक हम हमारे Haryana के जितने भी मंत्री हैं और बीजेपी के जो भी विधायक हैं, ये गठबंधन की सरकार है यहाँ पे, और जेजेपी के भी जो विधायक हैं यहाँ पे, उनके आवास पे हम दो दिन तक पड़ाव डालेंगे और रात में भी महिलाएं वहां पे रुकी रहेंगी मंत्रियों के आवास के बाहर। ये हमने अगले दो दिन का तय किया है। उसके बाद हम अपनी एक सांगठनिक कन्वेंशन करके उसमें भी कुछ निर्णय हम उसमें लेंगे। और जैसा मैंने शुरुआत में भी बताया था कि आंदोलन अकेले Haryana में नहीं है, आज देश के कोने-कोने से आशाओं के ऊपर जो ये प्रेशर है काम का, इसका आंदोलन बन रहा है। और उसी कड़ी में पूरे देश की आशाओं की ही आवाज थी कि कोई आंदोलन राष्ट्रीय स्तर पे भी होना चाहिए। हमारी ASHA workers और फैसिलिटेटर्स की ऑल इंडिया की जो फेडरेशन है, उसने ये निर्णय लिया है कि हम 30 अक्टूबर को दिल्ली के अंदर एक बड़ी रैली करेंगे जंतर मंतर पे, हम उसकी भी तैयारी कर रहे हैं। तो हम 30 तारीख को Haryana के भी तमाम वर्कर उस 30 अक्टूबर की रैली में वहां पे पहुंचेंगे और उसके आगे हमें लड़ने की जरूरत पड़ी तो हम अपना आंदोलन जारी रखेंगे।
शुक्रिया, शुक्रिया मैम, आपने अपने बिजी शेड्यूल में से हमको इतना समय दिया बातचीत करने का, पूरे आंदोलन के बारे में विस्तार से समाज के लिए आपका शुक्रिया, धन्यवाद।
Thank you.
जैसा कि आपने सुना, सुरेखा जी ने जिस तरह से बताया, आंदोलन सत्तर दिनों से अधिक से चल रहा था, इस दौरान किस तरह कठिनाइयां हुई हैं और ये आंदोलन अब सिर्फ Haryana तक सीमित नहीं है, आने वाले समय में दिल्ली की तरफ भी कूच कर रहा है, जिसमें देश भर की आशाएं दिल्ली पहुंच रही हैं। इन्हीं सवालों के साथ आज की बातचीत यहीं खत्म करते हैं और आगे जो भी इस आंदोलन में और देश के अन्य जन आंदोलनों में और देश की राजनीति में क्या हो रहा है उसका अपडेट लेकर न्यूज़ क्लिक आपके बीच में आता रहेगा। देखते रहिए। अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।